चालाक लोमड़ी। कुछ समय पहले की बात थी। एक हरे भरे जंगल में सुहाना मौसम में बहुत सारे जानवर रहते थे। उसी जंगल में एक लोमड़ी भी रहता था। एक दिन लोमड़ी को दो बंदर के बच्चे दिखाई दिए। वह दोनों एक केले के लिए लड़ाई कर रहे थे। यह देखकर लोमड़ी ने उन दोनों के पास जाकर कहा, क्या हुआ? तुम दोनों क्यों इस तरह लड़ाई कर रहे हो? एक बंदर के बच्चे ने लोमड़ी से कहा, कुछ भी नहीं, उस केले को पहले मैंने देखा था और पहले मैंने लिया था। अब छोटा बंदर भी ये केला मांग रहा है। तब छोटे बंदर ने लोमड़ी से कहा,
नहीं नहीं, पहले मैंने उस केले को देखा था, लेकिन इस बड़े बंदर ने मुझसे उस केले को छीन लिया। ये केला मेरा है।
लोमड़ी ने उन दोनों बंदर के बच्चों से कहा, देखो, दोनों इस तरह बातें मत बढ़ाओ, तुम दोनों उसके लिए आधा आधा बांटकर खा लो। अब वो दोनों बंदर उसी तरह से बांटकर खाकर खुश हो गए। इस तरह लोमड़ी अपने चालाकी के कारण सबको पसंद आता था। अब लोमड़ी ने अपने मन में सोचा, आह, मुझे बहुत भूख लग रही है, मैं अभी जंगल में जाकर भोजन ढूंढता हूं। लोमड़ी जंगल में भोजन ढूंढने लगा। तभी उसे एक अंगूर के पेड़ के नीचे थोड़े अंगूर दिखते हैं। उन फलों को देखकर लोमड़ी कहता है, वाह, इतनी दूर आकर भोजन ढूंढने के वजह से मुझे मेरा मनपसंद भोजन मिला। कहकर लोमड़ी जी भर के अंगूर खाता है। लोमड़ी अपने दिल में सोचने लगा, अरे यहाँ अंगूर तो बहुत खट्टे हैं, मेरा पेट भर गया, अभी मुझे पानी पीना चाहिए। लोमड़ी प्यास से पानी ढूंढ रहा था। लोमड़ी पानी ढूंढने के कारण बहुत दूर चलने से थक गया। इतने में उसे एक छोटा सा तालाब दिखा। लोमड़ी ने तालाब के पास जाकर पानी पीना चाहा। इतने में वहां एक शेर आया और कहने लगा, रुको रुको, मुझे बहुत प्यास लगी है, मैं अभी गोश्त खाकर आ रहा हूं, पहले मैं पानी पीऊंगा। तब लोमड़ी ने शेर से कहा, महाराज, पहले मैंने इस तालाब में पानी देखा था और बहुत प्यास लग रही है, इसलिए पहले मैं पानी पीऊंगा। तब शेर ने लोमड़ी से कहा, क्या कह रहे हो? मैं इस जंगल का राजा हूं, इसलिए पहले मैं पानी पीऊंगा, तुम बाद में पी लेना। समझते क्या हो अपने आप को?
तब लोमड़ी ने अपने मन में सोचा, अरे लगता है शेर बेकार में लड़ाई कर रहा है, क्योंकि इस तालाब में तो थोड़ा सा ही पानी है। अगर शेर ने पानी पी लिया तो मेरे लिए तो कुछ बचेगा ही नहीं, इसलिए मुझे समझदारी से काम लेना चाहिए। सोचते हुए लोमड़ी ने शेर से कहा, महाराज महाराज, बहुत सुंदर लग रहे हैं आप। आपकी जितनी सुंदरता किसी और जानवर के पास भी नहीं है। आप जितना तेज भागते हैं कोई और जानवर भाग नहीं सकता। गोश्त खाकर बहुत बलवान भी हो गए हैं आप। यह बातें सुनकर शेर बहुत तारीफों में गिर गया। तब शेर ने लोमड़ी से कहा, वाह वाह, तुम्हारी बातें सुनकर मेरा प्यास तो बुझ गया। इस तरह लोमड़ी ने फिर एक बार तारीफ की। लोमड़ी ने शेर से कहा, हाँ महाराज, आप ही तो इस जंगल के जानवरों के लिए मदद करने के लिए हमेशा आगे रहते हो। तब शेर ने लोमड़ी से कहा,
ठीक है ठीक है, अरे तुम पानी पी लो। क्या मैं इस जंगल के जानवरों के लिए पानी भी त्याग नहीं सकता?
इस तरह लोमड़ी अपने समझदारी से शेर की तारीफें करके पानी पीकर वहां से निकल लेता है।
अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।
चालाक बंदर और बाघ। एक जंगल में एक बहुत ही बड़ा तालाब था, जिसमें जंगल के सभी जानवर पानी पीने के लिए आया करते थे। उसी जंगल में बंदरों का एक बहुत बड़ा झुंड था, जो कि अक्सर तालाब के इर्द गिर्द रहा करता था। सब कुछ अच्छा चल रहा था कि अचानक दूसरे जंगल से एक खतरनाक बाघ आया और उसने उस तालाब पर कब्जा कर लिया और उसने बोला,
अगर जो कोई भी जानवर बिना मेरी अनुमति के इसमें पानी पीने आया तो मैं उसे जान से मार दूंगा।
अब धीरे धीरे सभी जानवर उस तालाब में पानी पीने जाने से डरने लगे और बाघ आराम से वहां रहता। अकेले कुछ समय बीत गए और कुछ दिनों बाद उस जंगल में बहुत ही बड़ा अकाल पड़ा, जिसकी वजह से सारे नदी सूख गए। केवल वो जो तालाब था उसी में पानी था, लेकिन जानवर बाघ के डर से उसमें नहीं जाते थे और उन्होंने सोचा कि इससे अच्छा होगा कि हम लोग जंगल छोड़कर चले जाएं। सभी जानवर जंगल छोड़कर जाने लगे, लेकिन बंदरों का जो झुंड था वो जंगल छोड़ने के लिए तैयार नहीं था, क्योंकि उनकी बहुत सारी यादें उस जंगल में जुड़ी हुई थी। इसलिए उन्होंने यह निश्चय किया कि हम लोग जंगल नहीं छोड़ेंगे।
और सब मिलकर के उस तालाब के पास गए और बाघ से यह विनती किया कि उन्हें भी पानी पीने दे, क्योंकि जंगल में अकाल पड़ने की वजह से सारे नदी सूख गए हैं। इस पर बाघ ने उन्हें मना कर दिया और बोला,
अगर तुम लोग नहीं मानोगे तो मैं तुम्हें खा जाऊंगा।
बंदरों का जो सरदार था उसने बोला, यह और दूसरे जानवरों को तो परेशान कर सकता है, लेकिन हम लोग तो पेड़ पर रहते हैं और वह कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि बाघ लंबे पेड़ों पर नहीं चढ़ सकता। फिर भी पानी हमारे लिए आवश्यक है। बंदरों का सरदार सभी बंदरों को बोला, तुम लोग जाओ और जंगल से जाकर पुराने सूखे हुए पतले पतले बांस ले लो और उन्हें फूंक करके उनके अंदर की गांठ को निकाल दो। सभी ने ऐसा ही किया। अब वह पतला पाइप के जैसे आर पार दिखने लगा। बंदर पेड़ के ऊपर चले गए तालाब के किनारे, और जब उन्हें प्यास लगती तो वह तालाब के चारों ओर पेड़ पर बैठ जाते। बाघ एक तरफ जाता तो दूसरी तरफ से वह बांस की पाइप डाल करके ऊपर ही ऊपर मुंह से पानी खींच लेते और चारों तरफ से उन बाघ को परेशान करते। धीरे धीरे बाघ बंदर के व्यवहार से चिढ़ जाता और परेशान होके वह जंगल छोड़ के चला जाता है। उसके बाद से सभी बंदर हंसी खुशी रहने लगे। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें दूसरों के साथ बुरा व्यवहार नहीं करना चाहिए, अन्यथा एक दिन हमारे साथ भी बुरा होने लगेगा। गधा और सिंह। एक सिंह और एक गधे में आपस में बहुत गहरी मित्रता थी। यद्यपि उनका स्वभाव भिन्न था, परंतु वे हमेशा साथ साथ घूमते थे। गधा और सिंह जहां भी जाते वहीं अन्य प्राणियों में भगदड़ मच जाती। दरअसल यह होता तो शेर की वजह से था, मगर गधे को बड़ी भारी गलतफहमी हो गई थी कि सभी जीव जंतु उससे भी दहशत खाते हैं और वह भी एक बलशाली जीव है। एक बार जब वे जंगल में साथ साथ घूम रहे थे तो उन्होंने भेड़ियों का एक झुंड देखा। भेड़ियों को देखते ही गधे की मानसिक वीरता जाग उठी और वह सिंह की नकल करता हुआ ढीचू ढीचू करता हुआ उनकी ओर ऐसे झपटा जैसे उन्हें खा जाएगा। भेड़ियों में यह भगदड़ मच गई। सभी अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर भागने लगे। जिसको जिधर मौका मिला उधर भाग निकला। उन्होंने पीछे मुड़कर भी नहीं देखा। यह सब देखकर गधा बहुत प्रसन्न हुआ।
बहुत गर्व से चलता हुआ वह आपस शेर के पास आया। उसको देखकर सिंह ने कहा, क्यों मित्र, इतनी ज़ोर ज़ोर से क्यों ढेक रहे थे? क्या बात थी?
अरे मित्र, शायद तुमने मेरी वीरता नहीं देखी। भेड़ियों का झुंड मुझे देखते ही इधर उधर भाग गया। वे समझे मैं उन्हें खा जाऊँगा। कितने डरपोक है।
गर्व से सीना फुलाकर गधे ने कहा। उसकी बात सुनकर सिंह ठहाका मारकर हंसने लगा।
<laughs> ओ, तो ये कारण है जो तुम इतने प्रसन्न हो। अरे तुम मेरे मित्र हो, इसमें कोई संदेह नहीं। फिर भी तुम्हें यह बात याद रखनी चाहिए कि तुम एक गधे हो, सिंह नहीं। भेड़िए तुम्हारे डर से नहीं, बल्कि इसलिए भाग गए क्योंकि मैं तुम्हारे साथ था। एक दोस्ताना सलाह देता हूँ, कभी अकेले हो तो यह काम मत करना, वरना वहीं भेड़िए तुम्हें टुकड़े टुकड़े करके खा जाएँगे।
निष्कर्ष, दूसरों के बल पर किसी से शत्रुता नहीं करनी चाहिए।